याद रखना, मैं चारों पूछूंगा भी किसी को खड़ा करके, और जो नहीं बता पाएगा भगा दूंगा, क्योंकि सुनने आया है कि नौटंकी करने आया है। आज इम्तिहान लूंगा मैं, पहले बता देता हूं। चार युग, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग। चार युग। सतयुग में सब सच्चे, कोई बुरा नहीं था, एक भी बुरा नहीं था, यह है सतयुग। त्रेता युग में अच्छे ज्यादा बुरे कम, यानी थोड़ी सी बुराइयां होने लगी थी, लेकिन अच्छे ज्यादा थे बुरे कम, त्रेता युग। द्वापर युग बुरे ज्यादा अच्छे कम, बिल्कुल उसके उल्टा। समझ रहे हैं कि नहीं? नहीं समझो तो फिर समझाऊंगा, लेकिन पूछूंगा। सतयुग में सब अच्छे, एक भी बुरा नहीं। त्रेता युग में अच्छे ज्यादा, टूटा कि नहीं टूटा? टूट जाता तो कसम से हम दो किलो लड्डू बांटते आज, मिठाई। यही नौटंकी लोग। अब तो हम ही भूल गए, दूसरों से क्या पूछेंगे हम। सतयुग सब अच्छे, एक भी बुरा नहीं। त्रेता युग अच्छे ज्यादा बुरे कम। द्वापर बुरे ज्यादा अच्छे कम। कलयुग एक भी अच्छा नहीं, सब बुरे। सतयुग में सब सच्चे, कलयुग में सब बुरे। हिंदू धर्म के मुताबिक यह कलयुग चल रहा है, इसमें अच्छाइयां ढूंढने से नहीं मिलेंगी। और इस कलयुग में जब अच्छाइयां ढूंढने से भी नहीं मिलेंगी तो योगी और मोदी के अंदर भी कोई अच्छाई ढूंढने से मिलेगी? कैसे मिल सकती है? सोचिए। और आखिरी नबी कब आएगा? कलयुग में। यह हिंदू धर्म कहता है। कब आएगा? इत्थ कलोगत प्राय, कलयुग के शुरू होते ही, पूरे तरह कलयुग में नहीं, कलयुग शुरू होते ही जनेशु खरगड़ मिड़ी, जनेशु जनता, लोग खरगड़ मिड़ी जानवरों की तरह हो जाएंगे। अल्लाह के नबी जिस जमाने में आए लोग जानवरों की तरह हो चुके थे। पढ़िए सीरत। कितना भी जालिम हो, एक बकरी जब बच्चा पैदा करती है तो आप देखिएगा, बच्चा पैदा करने के बाद उसी जगह पर खड़ी होकर वो अपने बच्चे की गलाजत और गंदगी को अपनी जबान से चाटती है।
उसको खड़ा करने की कोशिश करती है। और जब बकरी का मालिक दूध दोहने जाता है तो बकरी अपने बच्चे के लिए दूध ऊपर चढ़ा लेती है कि सब यही निचोड़ लेगा तो हम अपने बच्चे को क्या पिलाएंगे। इतनी हमदर्दी, इतना रहम ऊपर वाले ने बकरी के अंदर भी डाला है, इस जानवर के अंदर भी डाला है। लेकिन अरब के लोग इससे भी ज़्यादा बिगड़ चुके थे। उनके यहाँ जब कोई लड़की पैदा होती थी तो वो जिंदा दफन कर देते थे। इससे ज़्यादा जानवरियत कहाँ होगी, इससे ज्यादा हैवानियत कहां मिलेगी? और पैदा होते ही दफन कर देते तो चलो एक सुकून था, पैदा हुई दफन कर दिया। नहीं, जब वो बच्ची चार साल की हो जाती थी तब उसको नहलाकर धुलाकर कपड़े पहनाकर अच्छे लिबास में और अच्छा मेकअप करके उसके बाद उसका बाप उसको उंगली पकड़ के ले जाता था और पहले से जंगल में गड्ढा खोद कर रखता था और कहता था, बेटी झांको, इसमें तुम्हारी अम्मी दिखेंगी। जब बच्ची अपनी अम्मी को देखने के लिए उस गड्ढे में झांकती थी तो बाप ज़मीन पे पीछे से धक्का दे देता था और बच्ची उस गड्ढे में गिर जाती थी और ऊपर से मिट्टी से पाट देता था और रुकता था आखिरी सांस निकलने तक। और जब बच्ची आखिरी सांस लेकर मर जाती थी तब आता था अपने इलाके में और फख्र करता था, गर्व करता था और कहता था कि आज मैंने अपनी चार साल की बच्ची को जिंदा दफन कर दिया। ये जानवरियत थी, ये हैवानियत थी, जनेशु खरगर मिड़ी। सारी जनता जब जानवरों की तरह हो जाएगी। शराब आप कितना भी पी लें अपने समाज में, लेकिन शराब को आप अच्छा नहीं समझते, पीने वाला भी कहता है बहुत बुरी चीज है, अब क्या करूं, छूटती नहीं है। अरब के लोगों का रुझान तो ये था, कितना भी बड़ा बिगड़ा हुआ बाप हो, मौलवी जर्जीस बहुत बड़ा शराबी, लेकिन कभी ये नहीं चाहेगा कि जर्जीस का, का बेटा भी शराब पिए, उसकी बेटी भी शराब पिए। जर्जीस खुद बिगड़ा हुआ है, लेकिन वो कभी ये नहीं चाहेगा कि मेरी औलाद भी बिगड़े। हम तो गलत रास्ते पे चल ही रहे हैं, लेकिन मेरी औलाद गलत रास्ते पे ना चले। ये जर्जीस की सोच है। अगरचे बिगड़ा हुआ है, आप कितने बड़े शराबी रहे हैं, लेकिन आप कभी ये नहीं चाहेंगे कि मेरा बेटा भी बड़ा होकर शराबी बने। लेकिन अरब का रुझान अलग था। उनके घर में जब बच्चा पैदा होता था तो मां के दूध के बजाय सबसे पहले बच्चे के हलक में शराब के कतरे डाले जाते थे, शराब की बूंदें डाली जाती थी और ये कहा जाता था कि इन्होंने अपने ख़ानदान के नाम को रोशन किया है। हमारे ख़ानदान में शराब को बहुत अच्छी चीज़ समझा जाता है, लिहाजा सबसे अच्छी चीज़ हमने अपने बेटे को पिलाई। जिस बच्चे के पैदा होने के बाद जिसकी रगों में माँ का खून दौड़ने के बजाय, माँ का दूध दौड़ने के बजाय अरब की सड़ी हुई चीजों से बनी हुई शराब जिसकी रगों में दौड़े, वो बच्चा आगे चलकर क्या बनेगा। ये माहौल था अरब की धरती पर।
आप कितने भी जालिम हो, कितने भी गुनाहगार हो, मोबाइलों पर गुफ्तगू कर करके आपने एक नहीं सैकड़ों लड़कियों के साथ नाजायज ताल्लुकात कायम किए हों, आपकी एक नहीं दस दस गर्लफ्रेंड रही हो, आप कितना भी जिना, कितने भी बड़े जिनाकार बन जाएं, लेकिन आप जिनाकार होने के बावजूद भी, आप गुनाहगार होने के बावजूद भी इतना बड़े गुनाहगार नहीं हो सकते कि आपने अपनी मां के साथ भी निकाह कर लिया हो। आप दूसरों की मां बहन बेटी के साथ जिना कर लेंगे, लेकिन अपनी मां के साथ ना तो निकाह करेंगे ना जिना करेंगे। और अब जानवरियत में इतना आगे बढ़ गया था कि मां के बाप के मरने के बाद नौजवान लड़का देखता था कि मेरी मां खूबसूरत है और मेरा बाप मर गया है, ये मेरी मां किसी दूसरी जगह शादी ना कर ले, तो वो अपनी मां का हाथ पकड़ता था और बाहर निकाल लाता था और अपनी चादर मां के ऊपर डाल देता था। इस बात की तरफ इशारा था, आए अरब के लोगों, ये मेरी मां नहीं है, आज के बाद ये मेरी बीवी बन गई है, मेरी मां को कोई निकाह का पैगाम न दे, मैंने अपनी मां को अपनी बीवी बना लिया। हम कितने भी बड़े गुनाहगार हों, मां को बीवी नहीं बना सकते हैं। मेरे भाइयों, अरब इसमें भी आगे बढ़ गए थे और अपनी बाप, अपने बाप के मरने के बाद अपनी मां को अपनी बीवी बना लिया करते थे। हम कितने भी बड़े जालिम हों और गुनाहगार हों, लेकिन शादी के बाद अपनी बीवी को किसी पराए मर्द के साथ भेजना और पराए मर्द के बिस्तर पे सोना हम गवारा नहीं कर सकते थे। लेकिन अरब के अंदर निकाह का तरीका यह था कि एक नौजवान लड़का किसी लड़की से शादी करके लाता, उस लड़की को अपने घर में लाता, वो मेरी बीवी है, लेकिन उसके साथ रात नहीं गुजार सकता था, अभी नहीं गुजारेगा। अपनी बीवी को जो निकाह करके ले तो आया है, विदा करके ले तो आया है, लेकिन अभी शुद्ध नहीं हुई है। वो लड़का जो निकाह करके लाया है अपनी बीवी को अपने दोस्त के बिस्तर पे भेज देता था, जाओ तुम उसके बिस्तर को गरमाओ, उसके बिस्तर पे सो जाओ और इतने दिन रहो जब तक कि उस आदमी की शर्मगाह से तुम्हें हमल न ठहर जाए, तुम्हें बच्चा न हो जाए। पढ़िए बुखारी शरीफ किताबुन निकाह, और ज़माने जाहिलियत के निकाह में जब पढ़ते पढ़ते उस जगह पहुंचेंगे तो ज़माने जाहिलियत के तीन चार निकाह आपके सामने आएंगे। उन निकाह के चैप्टर में आप देखेंगे वो लड़का बीवी मेरी, लेकिन मैं अपनी बीवी से नहीं मिल सकता, उसको भेज दिया जाता था, अपने दोस्त के साथ जाओ, इसको ले जाओ। और जब पता चलता था कि वो मेरे दोस्त का बच्चा इसके पेट में ठहर गया, हमल ठहर गया, तब ये दोस्त जाता, ये पति जाता और अपनी बीवी को वहां से ले आता और अपने पास रख लेता। ये इस बात ऐसा इसलिए किया जाता कि ऐसा करने से उनकी आस्था, उनका अकीदा, उनका बिलीव ये था कि बच्चा नेक पैदा होगा। मेरे भाइयों, ये शादी का एक घिनौना तरीका था। आप अपनी बीवी को किसी दूसरे के बिस्तर पर नहीं भेज सकते हैं। अल्लाह के नबी इसी बात पर औरत को मारने की इजाजत भी देते हैं कि तुम्हारी बीवी अगर तुम्हारे बिस्तर पर किसी गैर मर्द को बुलाए, फजरिबूहुन्ना ज़रबन गैर मुबर्रिह, तो आए लोगो, इस बड़ी गलती पर तुम अपनी बीवी को मार सकते हो, अपनी बीवी को पीट सकते हो, लेकिन ऐसी मार मत मारना कि जिससे उसकी पीठ पर निशान पड़ जाएं, जिससे उसकी पीठ पर जख्म पड़ जाएं। हल्की मार मारो, सजा के तौर पे मारो, ऐसी मार ना मारो कि जिससे उसकी पीठ पे चोट के निशान दिखाई दें। लेकिन मारने की इजाजत यहां दे दी है। सिर्फ यही एक गलती ऐसी है कि जिस जुर्म पर Islam, कुरान, मोहम्मद रसूलुल्लाह औरत को मारने की इजाजत दे रहे हैं, अगर वो तुम्हारे बिस्तर पर किसी गैर मर्द को बुलाती हैं तो तुम अपनी बीवी को ऐसी मार मार सकते हो जो चोट के निशान न बना दे, जो निशान जाहिर न करती हो। हल्की फुल्की मार मार के उसको समझाओ। अरब के अंदर निकाह का एक तरीका यह भी था, जानवरियत देखिए क्या था। एक खूबसूरत लड़की, उसके पास तीन से ज्यादा और दस से कम लोग जाते हैं। तीन भी जा सकते हैं, चार भी, पांच भी, छह भी, सात भी, आठ भी, नौ भी, दस तक, दस से ज्यादा नहीं। और उसके साथ जिना करते। और जब बच्चा पैदा होता तो जितने लोग उसके पास अब तक आए हैं उनको बुलाती वो सबको, इधर आओ, सब आते। और मजाल नहीं थी कि कोई ना आए। ये समाज में उसूल था, जितने गए, औरत बुला रही तो सबको आना पड़ेगा, सब आते। तीन गए थे तो तीन आएंगे, दस गए तो दस आएंगे, छह गए तो छह। जितने लोग उस औरत से मिले वो सबको बुलाती और सबको लाइन से बिठा देती, सब बैठते। वो औरत सबको खाना खिलाती और खाना खिलाने के बाद कहती, तुम लोगों को तो अपना मामला मालूम है, तुम मेरे पास आए, तुम मेरे पास आए, तुम मेरे पास आए, तुमने मेरे साथ जिना किया, मेरा जिस्म हासिल किया, अब ये बच्चा पैदा हुआ है। अब औरत उस बच्चे को उठाती, गौर करो, ये तकरीरें शायद किसी मौलाना ने तुम्हें बताई हो, मुझे नहीं मालूम, जबकि ये हदीस की किताब बुखारी में मौजूद है।